यमनानगर में कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं लगवग आठ महीने बाद फिर से जिले में कोरोना से मोत रिकोर्ड की गई है ताजा अकडो के अनुसार यमनानगर के खजूरी की एक पचास वर्षे महिला की पीजी आई चंडीगड में इलाज के दोरान मोत हो गई जिला सीविल सर्जन डोक्टर वगीश गुटेन ने बताया कि महिला को लंग्स और सांस लेने में दिक्कत थी इसके अलावा कुछ और परिशानियां भी थी जिसके चलते उन्हें पीजी आई में भरती कराया गया जहां इलाज के दोरानाज उनकी मोत हो गई अनफॉर्चुनेटली कल एक पचास वर्षी एक महीला थी और उनको पहले से कोई लंग्स की डिजीज थी प्रॉंक्यलास तो अचे वो ग्रास थी जिसके चलते वो तीस तारीक को पीजी आई में चल्दी गड़ में भरती हुई थी और कल उनका वहां ते इलाज के दोरान निहांत हुए जी हॉस्पिटल में भी हमने आइसोलेशन बेट्स बनाए है और अगर हमने बनाए है अगर जूरत पढ़ते वैसे तो यह माइंड जो अभी जो यह वेरियंट हो माइंड आइस वेचाना तर लोग हॉस्पिटलाइज नहीं है घरों में ही है घरों में ठी हो और इस अगर जूरत बढ़ती है तो हमारे आइसोलेशन बेट्स की अब आरे सीएची पीची जिले का जो सरकारी हस्ताल है उसमें विवस्ता की वह हैं करोना की शैर यम्नानगर में थोड़े से केसी बढ़ोतरी पे हैं अगर मैं कल की बुलेटिंग के साब से बात करूं तो आठ रिकवर और ने जो मामले वो भी नौ आया है हाला कि पॉजिटिविटी रेट अगर बात करें तो वह सड़े चार के आसपास है पर जो अपरेल मा का मिन्ना है उसमें थोड़ा सा उसमें वड़ोतरी देखने को मिली है स्वास्त विभाग देखिए सचेत है करोना की जो स्टेट हैड़कॉर्टर से हमें प्राप्त हो रहे हैं उसको पूरी तरह से कंपलाई किया जा रहा है जो सैंप्लिंग की प्रिक्रिया है वो जिलाई हमना नगर ने में थोड़ी हमने बढ़ाई है और जो पहले हमारे चल रहे तो उसके हम दुगने या तीगने सैंपल लेन सब्सक्राइब करें और अगर पॉजिटिविटिविटी रेट हमारा जो एपरिल का है वो तकरीब देड़ परसेंट के आसपास अनफॉर्चुनेटली कल एक पचास वर्षी एक महीला थी और उनको पहले से लंग्स की डिजीज थी जिसके चलते होती इस तारीक को पीजी आइम्यार चल्दीगड में बरती हुई थी और कल उनका वहांते लाज के दौरां देहान दो इसमें सर इदी बात करें तो अपने हो यह वेरियंट में जादा तर लोग हॉस्पिटलाइज नहीं है घरों में ही है घरों में ठीक हो रहे हैं और इनके सब्सूरत पढ़ते हैं तो हमारे हमने आइसोलेशन बेट्स की हमारे सीएची पीएची जिस देले का जो सरकारी अस्ताल है उसमें विवस्ता की वही है